अस्सलाम वालेकुम जी। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि टिप एंड ट्रिक्स जो pandas की लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए हम देख रहे थे पहले 15 तक हमने देख ली थी। Now we will start with the sixteenth one. 16 के अंदर क्या है जी वो देखते हैं। 16 नंबर जो होगी हम उसे देखेंगे कि हमने किस तरीके से एक स्ट्रिंग को मल्टीपल कॉलम्स के अंदर कन्वर्ट करना है। Splitting a string into multiple columns, ये तब यूज़ होती है जब हमारे पास एक या एक से ज़्यादा डेटा फ्रेम के तरीके से बताए गए हों चीज़ें। फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल के भी दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले करनी है इंपोर्ट लाइब्रेरीज, ठीक है, जिसमें इंपोर्ट pandas एज पीडी करने के बाद हमने डेटा सेट बना लिया। ये मैं डेटा सेट यहाँ पे कॉपी करता हूँ। डेटा फ्रेम बनाया हमने, डेटा फ्रेम के अंदर P D dot data frame, इसके बाद नेम, हमने नेम बताया तो यहाँ पे ये तीन नेम दिए गए हैं। लोकेशन बताई तो यहाँ पे तीन लोकेशन है। आप इसको अपने नामों के साथ भी चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कहता हूँ मोहम्मद अहमद रज़ा, ठीक है, यहाँ पे लिखते हैं अली अफजल, ये मेरे दोस्तों के नाम है, ठीक है। सज्जाद अली, सज्जाद अली, ये देखें खुद ब खुद आ गया। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फॉर एग्जांपल कोई भी एक नाम, अबू बकर हो गया। फिर इसके बाद लोकेशन में आ जाएं जी, यहाँ पे मैं लिखता हूँ लाहौर Pakistan, यहाँ पे लिखता हूँ मैं इसकी लोकेशन सरगोधा Pakistan, और यहाँ पे इसकी लोकेशन मैं नेक्स्ट वाले की लिखूँगा कराची कोमा Pakistan, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, इसको हमने इन्वर्टेड कोमास के अंदर लिख लेना स्ट्रिंग में। तो इस तरीके से हमारा ये डेटा फ्रेम बन गया। अब डेटा फ्रेम को देखने के लिए आपको पता है क्या करना होता है। Basically all array must be of the same length. क्या मसला है जी यहाँ पे? नेम ये है जी मोहम्मद अहमद रज़ा, अली अफजल, सज्जाद अली, अबू बकर, चार नाम थे तो तीन एरे मैंने बना दिए। तो यहाँ पे इसको मैं कर देता हूँ हैमबर्ग जर्मनी, ठीक हो गया, क्योंकि हमने ऊपर चार बनाई थी वैल्यूज़ तो यहाँ पे भी चार बनाएंगे। तो इस तरीके से हमारे पास लोकेशन आ गई, ठीक है जी। अब इनको स्प्लिट कैसे करना है, स्प्लिट करने के लिए सबसे पहले हमने जो चीज़ यूज़ करनी है वो ये है कि ये फर्स्ट नेम है फॉर एग्जांपल, ठीक है, और ये लास्ट नेम है, ठीक है। अगर हम इसको भी अहमद रज़ा कर लें, क्योंकि फिर हमारे पास first name and last name आ जाएगा, ठीक है। तो ये नेम आ गया हमारे पास और ये लोकेशन है सिटी एंड कंट्री। हमने इनको इसमें स्प्लिट करना है। अक्सर हमारे पास डेटा ऐसे आता है, लेकिन जब हम उसे यूटिलाइज़ करने की कोशिश करते हैं then we have to actually split that data into different things. For example मैं यहाँ पे करता हूँ डी एफ डॉट नेम, हमने इसको कन्वर्ट करना है क्योंकि नेम मेरे पास छोटे वाला था। फिर इसके बाद डॉट एस टी आर है, ये स्ट्रिंग है, ठीक है। फिर इसके बाद इसको स्ट्रिंग डॉट स्प्लिट के अंदर कन्वर्ट करना है। कन्वर्ट करने के लिए सेपरेशन क्या होनी चाहिए, अब मैं आपको दिखाता हूँ। सॉरी, एक्सपेंड सेपरेशन किस चीज़ से सेपरेट करना है, मैं कहता हूँ कि जिस स्पेस से सेपरेट कर दें, क्योंकि यहाँ पे अहमद के बाद स्पेस है, तो स्पेस मैं यहाँ पे लगाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे स्पेस लग गई। इसके बाद इसको हेड करके देख लेते हैं, ये मुझे को पायलट बता रहा है, लेट्स सी क्या बनता है। तो आप ये देखें, ये इस तरह से तरीके से इसको कन्वर्ट कर देगा, अहमद कोमा रज़ा, अली कोमा अफजल, सज्जाद कोमा अली, अबू अब्बू कोमा बकर। तो इस तरीके से हम इसको चेंज कर देते हैं। अब अगर इसके आगे मैं लगाऊं expand is equal to true, तो एक्सपैंड ट्रू करने के बाद क्या होगा, ये पूरे का पूरा चेंज हो जाएगा। देखें ज़रा, यहाँ पे हमने D F is equal to ये किया, let me see, boolean has no, just a minute, इसको हमने वेट, यहाँ पे क्या मसला आ रहा है, D F is equal to boolean object has no attribute name, oh I see, that's the point. इसको हमने बनाया, इसको हमने यहाँ पे किया ऐसे, तो डी एफ करके देखते हैं। अब यहाँ पे स्प्लिट तो हो गया, एक्सपैंड हमने ट्रू भी कर दिया। यहाँ पे स्ट्रिंग स्प्लिट करने के बाद एक ब्रैकेट यहाँ पे आनी थी और इसके अंदर इसको एक्सपैंड करना था हमने बेसिकली, ठीक है, और यहाँ पे आना था कॉमा। तो ये हमने इसको एक्सपेंड कर दिया। अब देखें ये हमारे पास अहमद अलहदा आ गया और रज़ा अलहदा, first name and last name करके आ गया, ठीक है। अब अगर हम डी एफ को देखते हैं तो यहाँ पे चेंजेस नहीं आई, क्यों? क्योंकि हमने उसके अंदर चेंज की ही नहीं थी, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपने चेंज करनी है तो आप क्या करेंगे, इसको बाकायदा इसी के पीछे आप लिखेंगे कि डी एफ इसके अंदर मैं यहाँ पे जो पहली चेंज लिखूंगा उसे बोलूँगा first name, first underscore name, फिर दूसरे वाला लिखूंगा last underscore name is equal to D F फलां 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 फलां, ठीक हो गया। अब आप देखिएगा कि क्या चेंज आती है। यहाँ पे अगर मैं डी एफ को लिखता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से। तो अब आप देखिएगा क्या चेंज आती है। तो ये नेम था पहले, लोकेशन थी, लेकिन एट the end मैंने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को सेपरेट करके लिख दिया, ठीक है। इसको किया तो इसने सिर्फ वैल्यूज़ दी कि क्या होगा, लेकिन जब हमने अपडेट किया तो ये कॉलम ऐड हो गए हैं किस चीज़ के अंदर, इस चीज़ के अंदर। तो बेसिकली मैं आपको दोनों चीज़ें दोबारा से दिखा देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि हमने किया क्या है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने डेटा फ्रेम बनाया। डेटा फ्रेम बनाने के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्प्लिटिंग ए कॉलम, ठीक है, इनटू टू कॉलम्स। ये मैंने स्प्लिट किया इसको दो कॉलम में, adding, adding those splits into new columns, ठीक है, वो किया तो वो देखें जी हमारे पास आ गया न्यू कॉलम के अंदर। तो इस तरीके से आप डिफरेंट चीज़ों को एक्सपेंड कर सकते हैं। एक्सपेंड करने के बाद अब, अब दूसरी जो असाइनमेंट आपकी, आपने क्या करना है, मैंने इस नेम को कर दिया, आपने लोकेशन को एक्सपेंड करना है। सिंपल यही फार्मूला है, ठीक है, आपने लोकेशन को एक्सपेंड करना है, ठीक है, नेम की जगह पे लोकेशन आ जानी है, ठीक है। अब अगर यहाँ पे मैं आपको करके भी दिखाऊं तो आप भी देखिएगा, यहाँ पे वीडियो पॉज करके ख़ुद से करने की कोशिश करें, अदरवाइज़ मैं भी आपको करके दिखा दूँगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लोकेशन, लोकेशन डॉट स्प्रिन, उसको कर दिया, और लोकेशन हमारे पास कॉमा के साथ सेपरेट हो रही है, ठीक है, कॉमा स्पेस, कॉमा के बाद स्पेस है, ठीक है। तो पहली को हम बोलेंगे सिटी नेम या सिटी लिख देते हैं, और दूसरी को हम बोलेंगे कंट्री, कंट्री। ये देखिएगा आप, वही डीएफ है, तो उसके अंदर जो लोकेशन थी वो सिटी एंड कंट्री में कन्वर्ट हो गई है। अब इसको आपने इस तरीके से लिखने के बाद अब आगे चलते हैं कि ऐसी सीरीज़ के बाद जब आपने इसको कर लिया है, अब डीएफ को इक्वल टू आपने किसके रखना है, DF equal to DF double string, इसके अंदर जो जो आपके कॉलम नेम आप चाहते हैं वो रख देने हैं आपने, ठीक है। मतलब मैं चाहता हूँ कि पहला कॉलम, पहला कॉलम नेम ये वाला आ जाए यहाँ पे ऐसे, और दूसरा कॉलम नेम हमारे पास आ जाए लास्ट नेम और city and country D F dot, ठीक है। तो अब ये देखिए मैंने क्या किया, अब रिफाइन कर ली अपनी, refine data manipulation, refine data manipulation. हमने जो डेटा मैनिपुलेट किया था उसको रिफाइन करके इस तरीके से लिख लिया। अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्या है जनाब, चार कॉलम आ गए। तो बेसिकली हमने सबसे पहले एक डेटा फ्रेम बनाया, उसको स्प्लिट किया, स्प्लिट करने के बाद न्यू कॉलम ऐड किया और न्यू कॉलम को फिर सेलेक्ट कर लिया। तो सेम डेटा से हमारे पास ये वाला डेटा सेट जो है यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपने देख लिया कि इस तरीके से हमारे पास डेटा सेट आ जाएगा। अब ये टिप जो है ये बड़ी ज़्यादा यूज़ होती है स्प्लिट करना स्ट्रिंग्स को, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग जो टाइम सीरीज़ पे काम करते हैं उनको ये मसले बड़े आते हैं। Then हम चलते हैं अपनी टिप नंबर 17 पे, ठीक है। टिप नंबर 17 जो है बहुत ईजी है, हमने इसमें एग्रीगेट करना है, seventeen dash aggregate by multiple groups या फंक्शंस। कैसे एग्रीगेट करना है? सिंपली फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक नया डेटा सेट जो है इंपोर्ट करता हूँ। सबसे पहले लाइब्रेरीज इंपोर्ट की, import, import pandas as P D, ठीक है जी, import numpy as N P, seaborn as S N S, बस ये सीबॉर्न वाली कर लेते हैं और पांडास वाली कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमने import data set, data set import किया, S D F is equal to tips का डेटा है हमारे पास, या हम टाइटैनिक का कर लेते हैं, ठीक है जी। ये डेटा सेट इंपोर्ट किया, इसको देख लिया बाद में, जो सिंपल हमारी टर्मिनोलॉजीज चलती हैं, ये हमारे पास डेटा सेट आ गया। अब इसी डेटा सेट के अंदर अब हमने मल्टीपल फंक्शन के साथ इसको जो है वो हमने चेक करना है कि किस तरीके से हम इसको ग्रुप कर सकते हैं, ठीक हो गया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ D F dot group by, group by dot who dot count. अब हमने ग्रुप क्या करना है, हु के साथ, मतलब मैन है वुमेन है क्या है, तो ये देखें हु में आ जाएगा चाइल्ड मैन वुमेन। अब सिर्फ हमारे पास डेटा किस चीज़ का आया, इसके अंदर जो हमने ग्रुप बनाए हैं, ठीक है। मतलब मैं कहता हूँ कि टाइटैनिक पे सिर्फ उनका डेटा बताओ जो चाइल्ड ग्रुप था, एक ग्रुप चाइल्ड का, दूसरा मैन का, तीसरा वुमेन का। अगर मैं कहूँ कि मेल और फीमेल का डेटा बताओ तो सेक्स लिखेंगे यहाँ पे, तो ये देखें सिर्फ मेल और फीमेल का डेटा आएगा, ठीक है। तो ये काउंट आ जाएगा कि कितनी कितनी चीज़ें इसके अंदर कितनी कितनी रोज़ के अंदर मौजूद हैं, ठीक है। तो अब अगर इसको देखा जाए तो इस तरीके से हम ग्रुप बाय करने के बाद यहाँ पे हेड का फंक्शन भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरीके से हेड आ जाएगा, किस चीज़ का, मेल एंड फीमेल का, ठीक हो गया, group by male and female. लेकिन बेसिकली हमारे पास जो चीज़ यहाँ पे ज़्यादा चलती है that is equal to count function, ठीक है, डॉट काउंट। तो हमने सिर्फ देखना होता है कि इस ग्रुप के अंदर किस तरीके से ये सारी चीज़ें चल रही हैं। अब इसके बाद ये तो हमने कर लिया ग्रुप। अब ग्रुप के बाद हमने एक और चीज़ करनी होती है। अब इसके अंदर कंबाइन करते हैं हम आउटपुट को ऑफ ए डेटा फ्रेम। कैसे कंबाइन करते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम इसके बाद लिखते हैं D F dot group by, group by के अंदर हु लिखने के बाद काउंट लिखने से पहले हम यहाँ पे सम अगर करें, let's see क्या बनता है, तो हमारे पास ये इस तरीके से इनका सम आ जाएगा डिफरेंट चीज़ों का, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम यहाँ पे बेसिकली लेंथ देखते हैं इसकी, काउंट, काउंट फंक्शन भी हो गया, ठीक है। अब लेंथ देखते हैं यहाँ पे एल ई एन, इसके अंदर हम लिखते हैं D F dot और इसके बाद हम लिखते हैं सेक्स, ठीक है। तो ये देखें आठ सौ इक्यानवे टोटल है हमारे पास, ठीक है। अब अगर इसको D F dot group by who के साथ लिखें तो देखते हैं क्या चेंजेस आती हैं। Let's see, ठीक है, तो हमारे पास तीन आ रही हैं। क्यों जी? क्योंकि हमारे पास हु जो हैं वो तीन तरह के हैं, ठीक है। हमारे पास ये वेरिएबल तीन तरह के हैं, चाइल्ड, मैन एंड वुमेन। अगर मैं यहाँ पे सेक्स लिखूंगा तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ दो आएंगे क्योंकि मेल एंड फीमेल है। तो नंबर ऑफ कैटेगरीज इसके अंदर कितनी है, ये इसको चेक करने का बेहतरीन तरीका है। अब फेयर में अगर हम लिखेंगे तो आप देखें फेयर जो है हमारे पास दो सौ अड़तालीस किस्म के हैं, चेंज हो रही है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम पी क्लास लिखेंगे, पी इसका बड़ा है कि छोटा है, लेट मी सी, पी छोटा ही है, तो यहाँ पे तीन आएंगे क्लासेस, ठीक है। First class, second class and, uh, जो मिडिल क्लास है या कुछ भी इसके तरीके से आप देख सकते हैं, इकोनॉमी वगैरह आती है, ठीक है जी। तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्म अगर हम इसको करते हैं, for example another function is कि हम लेट मी सी, यहाँ पे अब हम डी एफ डॉट हेड करके देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ये करने के बाद आप देखें हमारे पास हमने पहले किया था डी एफ डॉट, अब इसके अंदर हमने किया था ग्रुप बाय, ग्रुप बाय के अंदर हमने सिर्फ हु लिखा था, ठीक है। अब अगर हम इसके अंदर दो वैल्यूज़ दें, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेक्स, ठीक है, फिर मैं यहाँ पे लिखता हूँ दूसरी वैल्यू हमारे पास पी क्लास, ठीक है जी, फिर तीसरी वैल्यू मैं लिखता हूँ यहाँ पे हु। तो आप देखिएगा अब हमारे पास क्या होता है। Let me see dot count function, तो ये देखें हमारे पास इस तरीके से ग्रुप बन गए। सबसे पहले हमने देखना है कि फीमेल और फीमेल क्या है सेक्स की बेस पे, फिर दूसरा ग्रुप हमारा बन गया मेल और फीमेल के अंदर। ये चेक करें, मेल और फीमेल के अंदर हमारे पास फर्स्ट, सेकंड और तीन जो तीसरी क्लास है, ये तीनों क्लासों के अंदर कैसे कैसे मौजूद है और मेल के अंदर कैसे हैं। फिर हर कैटेगरी के अंदर चाइल्ड वुमेन, चाइल्ड वुमेन, यहाँ पे चाइल्ड मेल आ जाएगा क्योंकि ज़ाहिर बात है फीमेल कभी भी मेल नहीं हो सकता ना, तो इस वाले से देख लें आप। फिर अगर आप यहाँ पे लिखें अडल्ट, तो आप देखें कि यहाँ पे हमारे पास लेट मी सी, यहाँ पे अडल्ट अंडरस्कोर मेल आना था, तो ये देखें आप, तो यहाँ पे ट्रू आएगा और यहाँ पे फॉल्स आएगा क्योंकि फीमेल के अंदर ज़ाहिर बात है अडल्ट मेल की नहीं कैटेगरी होगी। अगर हम इम्बार्क्ड लिखते हैं यहाँ पे इम्बार्क्ड, तो आप देखें आपको पता चल जाएगा कि आपने कहाँ से डेटा जो लिया है और उसका ग्रुप कैसा बन रहा है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आपसे कोई पूछता है कि मेल और फीमेल कहाँ कहाँ से कैसे कैसे इम्बार्क्ड हुए हैं, तो आप यहाँ पे बता सकते हैं सी क्यू एस, क्वींसलैंड, साउथहैम्पटन और सी चौरगिरी, चैडबुर्ग, चैरबुर्ग।
तो इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं। तो ग्रुप बाय का फंक्शन जो है, एग्रीगेट का फंक्शन आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ग्रुप बाय की और भी मैंने बहुत सारी एग्जांपल्स हमारी pandas के पिछले ट्यूटोरियल्स के अंदर मैंने बताई हैं। Please go ahead and check that out, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, जिसमें python ka chilla पूरे का पूरा मौजूद है। तो यहाँ तक हमने ये देखा कि ग्रुप बाय फंक्शन को किस तरीके से यूज़ करते हैं। अब आगे हम चलते हैं कि हमने किस तरीके से स्पेसिफिक रोज़ और कॉलम्स को सिलेक्ट करना है। मैंने आपको पहले भी बताया था, लेकिन अभी मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है machine learning के एल्गोरिथम के अंदर। तो इसको दोबारा से चेक करते हैं कि स्पेसिफिक रोज़ एंड कॉलम्स के अंदर हमने सेलेक्ट स्पेसिफिक रोज़ और कॉलम्स, ठीक है, इसको कैसे करना है। सबसे पहले वही चीज़ है हमारे पास डी एफ जो डेटा फ्रेम ऑलरेडी पड़ा हुआ है, हम उसको देखते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास D F, let me see, D F का पूरा डेटा फ्रेम हमारे पास आ चुका है जो हमने पहले किया था। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर बेसिकली इसके अंदर हमने चेक करना है किस तरीके से हम किसी चीज़ों को सिलेक्ट करते हैं। डी एफ डॉट हेड मैं पहले करता हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसको देखना है कि मैं किस तरीके से कौन-कौन सी चीज़ सेलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। डी एफ डॉट हेड कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरे पास सर्वाइव्ड और फेयर आए, ठीक है, या मेरे पास सेक्स आए और साथ में क्लास आ जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेलेक्ट करने के लिए डी एफ डॉट, ये कॉलम सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, डी एफ, इसके अंदर हम लिखेंगे डबल और इसके अंदर मैं लगाऊंगा सेक्स कॉमा, इसके अंदर क्लास। तो आप देखिएगा अब क्या होता है। तो ये मेरे पास सिर्फ दो क्लासेस आ गई। मैंने यहाँ पे की किया, क्या किया, की किया, पंजाबी हूँ ना, तो ये जो मैंने अभी बोला है टाइम स्टैम्प के साथ बताइएगा मुझे। यहाँ पे सेक्स एंड क्लास मैंने दो ग्रुप बनाए हैं, ठीक है। अब इसको मैंने क्या किया, सेलेक्ट कॉलम्स कह देते हैं, ठीक है। तो ये देखें मैंने दो कॉलम सेलेक्ट कर लिए। अगर आप इससे ज़्यादा करना चाहते हैं तो इसके साथ साथ आगे लिखते जाएं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेक, ठीक है, तो ये देखें हमारे पास डेक आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको लिखते जा सकते हैं। अगर आप, आपने बेसिकली ये तो हो गए, आपने कॉलम सेलेक्ट किए हैं। अब अगर रोज सेलेक्ट करनी है वो कैसे करेंगे? फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ डी एफ डॉट हेड, तो मेरे पास ये एक यहाँ पे सिंपली, बल्कि डी एफ डॉट डिस्क्राइब कर लेता हूँ। डिस्क्राइब से ज़रा ज़्यादा ईजी हो जाएगा आपको समझना। ये मेरे पास एक डेटा फ्रेम बन गया, ठीक है। अब इसमें ये वाली रोज़ है, ठीक है, और ये इसके कॉलम है। अब अगर मैं यहाँ से इसी के अंदर स्पेसिफिक रोज सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं लगाऊंगा lock function, L O C function. इसके अंदर मैं नेम्स लिखूंगा स्पेसिफिक रोज़ के, मिनिमम 25%, 50%, 75% एंड मैक्सिमम। यहाँ पे मैं लिखता हूँ मिनिमम, ठीक है, फिर आगे मैं लिखता हूँ 25%, फिर मैं लिखता हूँ 50% ये मैं क्यों लगा रहा हूँ, ठीक है जी। इसके बाद लिखता हूँ 75% इसी के अंदर ही, और फिर एंड पे मैक्सिमम, मैक्सिमम। तो मैंने सिंपल और सिंपली क्या किया, सिर्फ वो कॉलम सेलेक्ट किया। अभी यहाँ पे एरर आ रही है, वो क्यों आ रही है, you should know कि जब आपने ज़्यादा कॉलम्स लिखने हैं तो then you have to manage this, you have to put this two dimensional array thing, double square bracket लगा देनी है। अब यहाँ पे देखें आप, मिनिमम से मैक्सिमम तक मैंने लिया। अब इसी चीज़ को करने का दूसरा तरीका भला क्या है, यहाँ पे लिखते हैं, और इसको करने के बाद हम यहाँ पे सिंपल वही फार्मूला लिखते हैं जो हमने अभी यूज़ किया, ठीक है। ये सारे का सारा फार्मूला लिया या आर्गूमेंट लिया या जो भी आप कहें लिखा, और यहाँ से मैंने ये लिखने की बजाय मैंने बोला मिनिमम से मैक्सिमम तक, यहाँ पे कॉलन लगा दिया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि मिनिमम से मैक्सिमम तक जितनी चीज़ें हैं वो सारी सिलेक्ट कर लो और ब्रैकेट एक कर ली। अब आप देखिएगा, इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ यहाँ से। कमेंट आउट करने के बाद सिर्फ ये वाला चलेगा और देखें सेम हमारे पास रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो इस तरीके से एक कॉलम से दूसरे तक जो भी सिलेक्ट करना है, अगर आप, अ, एक रो से दूसरी रो तक जो भी सिलेक्ट करना है वो आप लिख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे मिनिमम से मैक्सिमम की बजाय मीन से ऑनवर्ड लिखता तो आप देखें यहाँ पे मीन से ऑनवर्ड आ जाती सारी हमारे पास जितने भी कॉलम है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे मिनिमम से मैक्सिमम ही लिखता हूँ। तो इस तरीके से हमारे पास स्पेसिफिक नंबर ऑफ़ कॉलम्स जो हैं वो आ जाते हैं। अगर आप, अ, सॉरी रोज़ आ जाती हैं। अगर आपने नंबर ऑफ़ कॉलम नहीं लेने तो आप इस तरीके से लिखेंगे। अगर आपने नंबर ऑफ कॉलम्स भी सिलेक्ट करने हैं then you will do something like this. Same formula यहाँ पे लगाना है कोमा, कोमा लगाने के बाद अगर इसको आप खाली छोड़ते हैं तो लुक क्या होता है, सिर्फ सारे के सारे कॉलम आ रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ सर्वाइव्ड वाला आए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा सर्वाइव्ड, ठीक है। अब देखिएगा ज़रा, तो ये सिर्फ सर्वाइव्ड वाला आ गया। अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे सर्वाइव के साथ साथ इसके अंदर एक और कॉलम हमारे पास है जिसका नाम है एज, तो मैं ऐसे लिखूंगा। अब सर्वाइव और एज आ गया। अगर मैं चाहता हूँ सर्वाइव से लेके फेयर तक सारे के सारे आएँ या सर्वाइव से लेके एज तक आएँ, तीन कॉलम बनते हैं, तो मैं इसमें कॉलन लगा दूंगा तो तीन कॉलम आ जाए, आ जाने चाहिए। यहाँ पे ये इसको रिमूव करके तो ये देखें आप, तो इस तरीके से आप कॉलम और रोज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं बेस्ड ऑन your idea कि आपने करना क्या है, ठीक है। तो इसे, अम, ऐसे सिलेक्ट करने का बहुत ज़्यादा फ़ायदा ये होता है कि जब आपने machine learning के एल्गोरिथम सेलेक्ट करने होते हैं तो आप उसमें फ़ीचर्स को बेसिकली इसी तरीके से चेक करते हैं और इसी तरीके से आप उसे लिखते हैं, ठीक है जी। अब इसी को आगे लेके चलते हैं हम, हमारी टिप्स एंड ट्रिक्स को ही। हमने यहाँ पे 18 देख ली है, 18 के बाद इस तरह इसी को सिलेक्ट करने के और भी काफ़ी तरीके हैं, लेकिन मैंने आपको वो बताए हैं जो चीदा चीदा हैं। यहाँ पे हम देखते हैं नाइनटीन, नाइनटीन में हम रीशेप करते हैं मल्टी इंडेक्स सीरीज़ को कैसे करना है रीशेप, ठीक है। उसको करने के लिए यहाँ पे इसको बड़े आर के साथ लिख देते हैं। मल्टी इंडेक्स सीरीज़ को हमने किस तरीके से चेक करना है। अब टाइटैनिक का डेटा फ्रेम है जो मैं दोबारा से यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो ये देखें, ये टाइटैनिक का डेटा फ्रेम हमारे पास ऑलरेडी मौजूद था। अब इसके ऊपर हम काम करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ D F dot survived, sorry survived, ठीक है, D F dot survive dot mean. सिर्फ सर्वाइव का मीन कितना है, ये मेरे पास इसका मीन आ गया। अगर मैं इसी कॉलम के इसी आर्गूमेंट के अंदर यहाँ पे लिख दूँ ग्रुप बाय, जो मैंने पहले भी आपको बोला दिखाया था, ग्रुप बाय, यहाँ पे इसके अंदर ग्रुप बाय के अंदर लिखूँ सेक्स, तो आप देखिएगा क्या होता है। ये सेम मीन आया है, सर्वाइव्ड का मीन आया है सेम का, लेकिन फीमेल और मेल का सेपरेट हो गया, ठीक है। ये टोटल सर्वाइवल मीन है कि कितने परसेंट सर्वाइव किया, 38%, ठीक है, चांसेस जो हैं सर्वाइवल के। फीमेल का 74% है, क्यों? ये आपको भी पता है कि फीमेल और बच्चे जो हैं वो पहले वो कह देते हैं कि आप पहले बच्चे और औरतें जाएंगी सर्वाइव के लिए, फिर बाद में मेल जाएंगे। तो इसी वजह से मेल का जो है अक्सर जंग में भी यही होता है, या कोई चीज़ सानिया हो, इमरजेंसी हो, तो बच्चे और फीमेल्स को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, तो इस वजह से सर्वाइवल रेट उनका ज़्यादा है और मेल का कम है, ठीक है। तो इस तरीके से आप उसे ग्रुप कर सकते हैं। अब अगर इसी चीज़ को मैं दोबारा से यहाँ पे इसके साथ साथ एक और लिखूँ और उसका नाम कर दें हम पी क्लास, ठीक है। और इसके पीछे आपको पता है जब हमने दो आर्गूमेंट यूज़ करने हो तो स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करके उसको लिस्ट के अंदर हम लेके आते हैं। तो ये देखें, अब सेक्स भी आ रहा है, पी क्लास भी आ रही है, फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास या इकोनॉमी या थर्ड क्लास जो भी उन्होंने लिखी हुई है, ठीक है। हम इसको क्लास में भी कर सकते थे, पी क्लास की बजाय क्लास में भी कर सकते हैं। तो देखिए, ये देखें, ठीक है। तो first class, second class and third class. तो फर्स्ट क्लास का सर्वाइवल रेट ज़्यादा है, क्यों ज़्यादा है ये आपको सेंस बता रहा है group by function. Second class का इतना है और 50% है थर्ड क्लास का, क्योंकि सबसे पहले जिन्होंने ज़्यादा पे किया होता है उनका सर्वाइवल रेट ज़्यादा ही होना है। तो यहाँ पे भी ऐसे ही है। तो आप इस तरीके से ग्रुप बाय करके उनका मीन ले सकते हैं, ठीक हो गया। अब अगर ये मीन आपको इस तरीके से मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, तो आप इसको एक और तरीके से भी कर सकते हैं। वो क्या है, यहाँ पे सिर्फ इस मीन के एंड पे अनस्टैक लिख दें, ठीक है, अनस्टैक। तो क्या होगा, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे कोई मसला चल रहा है, let me सी कि क्या इशू है।
अनस्टैक ये क्यों नहीं चल रहा? मीन ओ आई सी, ये ऑलरेडी ही अनस्टैक्ड है I guess. P class, let me see. खैर ये मेरे ख्याल से इसके अंदर कुछ चेंजेस आई हैं। तो बेसिकली ये आपको इस तरीके से स्टैक बता रहा है सारा कुछ, ठीक है। अगर आप इसको अनस्टैक करेंगे तो अनस्टैक मेथड से convenient reshape multi index series जो है वो डाटा फ्रेम के अंदर कन्वर्ट हो सकती है। लेकिन अभी यहाँ पे अनस्टैक फंक्शन नहीं चल रहा है। आई विल सी, अगर आप लोगों के पास चल रहा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि अनस्टैक से, अ, फंक्शन से क्या इसमें चेंजेस आ रही हैं। या आप अपनी असाइनमेंट समझ लें क्योंकि मेरे पास काम नहीं कर रहा एंड मैं इस एरर को रिजॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। नेक्स्ट मीटिंग में आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपने इसे यूटिलाइज़ करना है, ठीक है जी। अब यहाँ तक आपको समझ आ गई है। तो जी नेक्स्ट चलते हैं हम अपनी टिप नंबर ट्वेंटी पे। टिप नंबर ट्वेंटी जो है हमारी बड़ी ईजी ही टिप है। हमने क्या करना है, कंटिन्यूस डेटा को कैटेगोरिकल डेटा में कन्वर्ट करना है। Continuous to categorical data conversion, ठीक है। कैसे करना है, सिंपल है, डी एफ डॉट हेड। हमारे पास कंटिन्यूस डेटा यहाँ पे कौन सा है उसको देखते हैं। हमारे पास कंटिन्यूस डेटा यहाँ पे फॉर एग्जांपल एज का है, ठीक है। हम यहाँ पे करते हैं D F dot age dot head, ठीक है। ये हमारे पास डेटा है, इसको पहले देखते हैं। तो ये हमारे पास इस तरीके से एज का फैक्टर आ जाता है। अब आपको पता है कि हम एज के फैक्टर को अच्छे तरीके से डिफरेंट जगहों पे कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। कैसे, फॉर एग्जांपल अठारह से ऊपर जो होगा उसे अडल्ट कह देंगे, ठीक है, और अडल्ट की भी दो किस्में कर देंगे, चाइल्ड की अठारह से नीचे कर देंगे। तो इस तरीके से हम लाइन डिफाइन करेंगे। For example P D dot cut का एक फंक्शन यूज़ करते हैं। करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे D F, D F dot age comma, इसके बिन्स बनाएंगे हम, ठीक है। Bins is equal to bins के अंदर ज़ीरो, फिर उसके बाद एटीन ईयर्स, ट्वेंटी फाइव ईयर्स, नाइन्टी नाइन ईयर्स, ठीक है। तो इस तरीके से बनाने के बाद उसको लेबल्स बनाएंगे हम। लेबल्स भी करेंगे, labels is equal to bins के लेबल्स जो हैं हमारे ज़ीरो से एटीन तक जो होगा उसे हम बोलेंगे चाइल्ड, ठीक है। फिर उसके बाद यंग अडल्ट बोल देते हैं, फिर उसके बाद अडल्ट बोल देते हैं, ठीक है, अडल्ट बोल देते हैं इसे। और लेट्स सी कि ये कैसा काम करता है, ठीक है। इसको डॉट हेड करके चेक भी कर लेते हैं। तो ये हमने बिन्स बना दी हैं डिफरेंट किस्म की।
इसको हम बोलते हैं क्रिएटिंग बिन्स, ठीक है। तो बिन्स बनाने के बाद आप देखें कि यहाँ पे क्या हुआ है कि हमारा जो डेटा है ना वो बेसिकली कन्वर्ट हो चुका है डिफरेंट आर्गूमेंट्स के अंदर। मतलब यहाँ पे यंग एडल्ट, दूसरा एडल्ट, तीसरा एडल्ट, तो डिफ एज जो है वो चेंज हो चुकी है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें डी एफ को दोबारा से हेड करके, तो यहाँ पे एज आपके पास यही आ रही होगी, लेकिन हमने यहाँ पे उसका एक आर्गूमेंट बना दिया जिसको हमने उसकी एज को कन्वर्ट कर दिया तीन डिफरेंट किस्मों के अंदर। तो आप वही फॉर्मूले को अगर आप दोबारा से यहाँ पे लगाएं तो इसको बोलते हैं न्यू एज, ठीक है, एज, इसके सॉरी डी एफ, इसके आगे न्यू एज, ये करने के बाद let's see, मैं ट्राई मारने लगा हूँ अगर ये काम करती है, अगर नहीं करेगी तो we will see what we can do. ये इसके अंदर एक नया कॉलम ऐड किया और सारे का सारा ये वाला फार्मूला उठा के यहाँ तक इसको लगा दिया, ठीक है। Let's see क्या बनता है। तो यहाँ पे न्यू एज का एक कॉलम एक्स्ट्रा बनना चाहिए, ये यहाँ पे न्यू एज का बन गया नया कॉलम। तो हुआ क्या है बेसिकली न्यू एज, एज की बेस पे हमने एक कैटेगोरिकल कॉलम बना के उसके अंदर ऐड कर दिया, ठीक है। तो सिंपली इस तरीके से आप नया कैटेगोरिकल, कैटेगोरिकल एलिमेंट जो है उसे बना के ऐड कर सकते हैं, जिसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि जब भी आप कोई ऐसा काम करते हैं तो आप बेसिकली डिफरेंट किस्म के कैटेगोरिकल एलिमेंट्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछेगा तो इतने बंदे फौत हुए हैं, उसमें से बच्चों का क्या था, कितने बच्चे थे, क्या चीज़ थी, अडल्ट कितने थे और दूसरी कितनी चीज़ें थी, ये सारा कुछ आप इस तरीके से बता सकते हैं। नेक्स्ट अगली टिप पे हम चलते हैं जो बहुत ही ईजी है। तो वो क्या है कि let me सी कि वन सेट ऑफ वैल्यूज़ को दूसरी में कैसे कन्वर्ट करना है। इक्कीस नंबर जो टिप है हमारी, इक्कीस dash convert one set of values into another one. इसमें हम करने क्या वाले हैं मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ज़रा गौर से देखिएगा कि हमने सिंपली फॉर एग्जांपल हमारे पास D F dot sex dot head का डेटा हमारे पास क्या है उसको देखते हैं। Male female female male female इस तरीके से आता है। लेकिन अगर हम नंबर इसके ऐड करना चाहें, फॉर एग्जांपल मेल को ज़ीरो करना चाहें और फीमेल को वन करना चाहें, तो हम क्या करेंगे, ठीक है, इसको हम करेंगे D F dot sex dot map. Map करने के बाद इसके अंदर हम डिक्शनरी एक ऐड करेंगे जिसके अंदर मेल को हम ज़ीरो बोल देंगे और कोमा फीमेल को हम वन बोल देंगे, ठीक है। हमने किया क्या है बेसिकली, हमने सॉरी मेल को ज़ीरो और फीमेल को वन, तो इस तरीके से हम कर रहे हैं। तो आप देखें यहाँ पे क्या हुआ है, जहाँ जहाँ पे मेल था वो ज़ीरो में हो गया, वहाँ वहाँ पे जहाँ पे नहीं था वो वन में हो गया। तो सिंपल हमने क्या किया है, स्ट्रिंग को कॉन्टीन्यूस या नंबर में कन्वर्ट किया है। तो अब यहाँ पे अगर हम डी एफ इसके अंदर एक नया कॉलम बनाएं, डी एफ के अंदर उसको हम बोलें सेक्स अंडरस्कोर नंबर, ठीक है, तो इसको इक्वल टू करके ऐसे करेंगे तो आपका डी एफ के अंदर एक नया कॉलम बन गया होगा। Let's see, तो ये देखें हमने सेक्स यहाँ पे मेल था वहाँ पे ज़ीरो कर दिया, फीमेल पे वन कर दिया। अब यहाँ पे तो चेंज नहीं हुई, ओहो, तो कहाँ पे हुई होगी? बिल्कुल ठीक, यहाँ पे एक नया कॉलम ऐड हो गया। तो इस तरीके से हम फीचर इंजीनियरिंग भी इसे बोलते हैं। तो फीचर इंजीनियरिंग क्या होती है, बेसिक बेसिकली फीचर्स को सिलेक्ट करते हैं, उसको चेक करते हैं और उसको डिफरेंट किस्म की इनकोडिंग के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि जब आप डिफरेंट किस्म की इनकोडिंग के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो आपको बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। बेसिकली आपको नंबर्स में कन्वर्ट करना पड़ता है, हॉट इनकोडिंग करनी पड़ती है और और भी किस्म की करनी पड़ती है। अब ये तो हो गया कि दो वैल्यूज़ थी, अगर हमारे पास दस से ग्यारह वैल्यूज़ हो तो सभी के नाम थोड़ी ना लिखने हैं कि इसको ये कर दो, इसको ये कर दो, इसको ये कर दो, ठीक है। तो हम उसके लिए क्या करने वाले हैं, उसके लिए अब ये देखते हैं कि हमने क्या करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे डी एफ डॉट, ठीक है, मैं यहाँ पे एम्बार्क्ड, एम्बार्क्ड इसको देखता हूँ, डॉट हेड करता हूँ, let's see. तो ये देखें S C S S S S इस तरीके से चल रहा है सारा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे एम्बार्क डॉट काउंट ये चेक करूँ तो आप देखें एट एटी नाइन है, ठीक है। अब यहाँ पे ये सारी वैल्यूज़ इस तरीके से है। अगर हम यूनिक लिखें इसके आगे तो हमारे पास आ जाएगा S C C Q N N N, ठीक है। तो ये तीन किस्म की वैल्यूज़ हैं। अब अगर आप इस सभी को कन्वर्ट करना चाहते हैं तो you will use a function called D F dot embarked. Embarked के बाद यहाँ पे आप करेंगे फैक्टराइज। फैक्टराइज फंक्शन यूज़ करने के बाद आप इसको खाली छोड़ देंगे और दूसरे वाले को कहेंगे ज़ीरो, ठीक है। अब देखें क्या होता है। ज़ीरो का मतलब ये है कि जो सबसे पहला होगा वो ज़ीरो में कन्वर्ट हो जाएगा और बाकी सारे वन टू थ्री जो भी उसका आता हुआ वो होते जाएंगे, ठीक है। अब अगर आपको इस तरह नहीं समझ आ रही तो बेसिकली मैं क्या करता हूँ, डी एफ के अंदर एम्बार्क्ड का इस तरीके से बनाने के बाद इसको अंडरस्कोर नंबर कर देता हूँ, ठीक है। एक नया कॉलम ऐड कर देते हैं डेटा सेट के अंदर। तो let's see कि ये ऐड होके क्या करता है।
ये देखें इम्बार्क्ड था ना हमारे पास S C S C S C S C something like that. तो यहाँ पे देखें आप ज़ीरो वन, तो नीचे तक जाते जाएंगे तो two three four five six seven eight nine ten ऐसे होता जाएगा। यहाँ पे पंद्रह वैल्यूज़ को हेड करते हैं तो ये देखिएगा यहाँ पे ज़ीरो से लेके नीचे तक टू वन टू डिफरेंट किस्म की चीज़ों में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप इस तरीके से हॉट इनकोडिंग कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप सिर्फ सारी वैल्यूज़ लिखें, आप फैक्टराइज फंक्शन को यूज़ करके पहले को खाली छोड़ दें, दूसरा ज़ीरो ये इस तरीके से लगा दें, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप हॉट इनकोडिंग बहुत ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। अब इसी, इसी को यूज़ करते हुए अगर आप किसी और कॉलम को भी कन्वर्ट करना चाहें, you can do that, लेकिन बेहतर ये होगा कि आप इसको अपने तरीके से देखते जाएं, ठीक है। हमने अब आगे जो टिप देखनी है, let me सी, यहाँ पे जो हमारी बाईस नंबर टिप है, that is called transpose a wide data frame, ठीक है। तो आपने ट्रांसपोज कैसे करना है किसी भी एक डेटा फ्रेम को। ट्रांसपोज क्या होता है कि रोज़ को कॉलम्स के अंदर कन्वर्ट कर देना और कॉलम्स को रोज़ के अंदर, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंपोर्ट लाइब्रेरीज इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट नमपाई एज एन पी और import pandas as P D, P D इसको करेंगे, ठीक है। करने के बाद हम एक नया डेटा सेट बनाएंगे, creating a new data frame बोल देते हैं उसको। कैसे बनाना है, let's see, यहीं पे बनाते हैं। बेसिकली हमने क्या करना है जनाब, हमने डी एफ बनाना है is equal to P D dot data frame. इसको बनाने के बाद इसके अंदर हमने लिखना है N P dot rand, random बनानी है हमने तो इस वजह से रैंड लिखेंगे, और two hundred by twenty five का एक बनाएंगे, and then column is equal to इसके अंदर लिस्ट कर देंगे इस तरीके से, A B C D F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है, सभी को लिस्ट कर दिया। और यहाँ पे इसका डेटा फ्रेम बन गया हमारे पास टू हंड्रेड बाय कितने का, ये देखिएगा यहाँ पे हमने जी नहीं लिखना, ये क्यों नहीं बन रहा, ओ सॉरी, यहाँ पे रैंडम डॉट रैंड है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें जी कि ये हमारे पास एक कॉलम बन गया है, ठीक है, और सॉरी डेटा फ्रेम बन गया। पच्चीस बाय पाँच यहाँ पे शो हो रही हैं क्योंकि हमारा जो है वो डेटा फ्रेम दो सौ बाय पच्चीस का है। अब इसको अगर आपने ट्रांसपोज करना है, फॉर एग्जांपल ये दस पहली रोज़ को मैं ट्रांसफ़र ट्रांसपोज करता हूँ, तो आप देखिएगा ये सारे कॉलम जो हैं ए बी सी डी ये ऐसे आ जाएगा और ज़ीरो वन टू ऐसे आ जाएगा। Let's see, same formula, ये वाला हेड वाला, इसको कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया, डॉट टी लिखना है सिर्फ, ये ले ट्रांसपोज हो गया, ठीक हो गया। डेटा सारा आपका एक सेकंड के अंदर ट्रांसपोज हो गया। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ डी एफ डॉट डिस्क्राइब, ठीक है, डिस्क्राइब फंक्शन लगाया तो ये काउंट, मीन और सारे आ जाते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे ए से लेके 25 तक हैं वैल्यूज़ और यहाँ पे सिर्फ 8 हैं। तो बेहतर ये नहीं होगा मैं 8 को कॉलम्स में ले जाऊँ और ए से 25 तक नीचे इस तरीके से ले आऊँ। इस वजह से हम ट्रांसपोज यूज़ करते हैं, ठीक है जी। ये देखें अब, अब ज़्यादा प्यारा लग रहा है। फॉर एग्जांपल ये, ये वाला एक डेटा सेट था और यहाँ पे डी एफ डॉट डिस्क्राइब करने के बाद डॉट टी, ये वाला ज़्यादा प्यारा है। आप देखें इसको पढ़ने के लिए हमें इस तरीके से जाना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन इसको पढ़ने के लिए हम ऊपर से नीचे मूव कर सकते हैं। तो ये ज़्यादा इजी होता है क्योंकि हमारी जो, अ, अंडरस्टैंडिंग है वो इस तरीके से बेहतर होती है। हमारी एक आंख के अंदर बिल्कुल कम मूव किए बगैर सारा कुछ आ जाता है, लेकिन यहाँ पे हमें ऐसे मूव करना पड़ता है बार बार। तो इस तरीके से हम ट्रांसपोज कर लेते हैं अपने डेटा को, ठीक हो गया। अब इस डेटा को ट्रांसपोज करने के फ़ायदे ये हैं कि आप डिफरेंट किस्म के डेटा सेट्स आगे सेव कर सकते हैं। अब अगर आप ट्रांसपोज करने के बाद यहाँ पे टू सी एस वी या कुछ करेंगे तो ये डेटा आपका ट्रांसपोज फॉर्म में जो है वो सेव भी हो जाएगा। तो अक्सर डेटा सेट जो बहुत बड़े बड़े होते हैं, फॉर एग्जांपल बायोइन्फॉर्मेटिक्स के डेटा सेट या बहुत बहुत बड़ी बड़ी जो कॉलम्स दिए गए होते हैं, तो उनको सैम्पलाइज करके आप इस तरीके से सेव कर सकते हैं, ठीक हो गया जी। तो ट्रांसपोज बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अब यहाँ पे अगली जो टिप है हमारे पास, उसमें हम एक्चुअली 23 नंबर टिप के अंदर, यहाँ पे 23 नंबर टिप के अंदर हम क्या करेंगे, रीशेपिंग आ डेटा फ्रेम। एक डेटा फ्रेम को रीशेप करेंगे। कैसे रीशेप करेंगे? फॉर एग्जांपल हमारे पास एक डेटा फ्रेम है डिस्टेंस का, ठीक है, या इसको हम बोलते हैं फासला, उर्दू में, उर्दू में लिखते हैं। तो फासले को हम, मेरे पास एक ये डेटा फ्रेम बन रहा है, ठीक है, इसको हम देखते हैं फासला डॉट हेड भी कर लिया। तो ये देखें मैंने एक डेटा फ्रेम बनाया जिसके अंदर 1 2 3 4 5 100 से इतना ले लिया, ये दूसरी वैल्यू ली और ये इतने नंबर दे दिए, ये तीसरी ली और इतने नंबर दे दिए, फिर पहले को जिप कह दिया कॉलम को, दूसरे को फैक्ट्री कह दिया, तीसरे को वेयर हाउस, चौथे को रिटेल कह दिया। अब अगर इस तरह का डेटा सेट हो, ठीक है, तो हमने इसको वाइड फॉर्मेट को रीशेप कैसे करना है, ठीक है, लॉन्ग फॉर्मेट में। वाइड फॉर्मेट ये वाली थी और लॉन्ग ये वाली है। अक्सर ऐसे होता है कि डेटा फ्रेम को हम ट्रांसपोज भी कर देना तो उसका वो मज़ा नहीं रहता। फॉर एग्जांपल अगर मैं फासला को डॉट हेड करके डॉट टी करता हूँ तो आप देखिएगा क्या होता है। तो ये देखें, तो ये ट्रांसपोज तो हो गया है, लेकिन आप देखें कि जिप भी साथ आ गई है, फैक्ट्री भी साथ आ गया, वेयर हाउस भी साथ, ये सारा कुछ एक रो में आ गया। तो बेसिकली हमने ऐसे थोड़ी ना करना होता है, हमने तो चाहना है कि एक में जिप आ जाए और दूसरे में वेरिएबल आ जाए, फैक्ट्री, वेयर हाउस, रिटेल, इस तरीके से। तो फिर हो, फॉर एग्जांपल मैं ये चाह रहा हूँ कि हमारा डेटा सेट जो है ना वो कुछ इस तरीके से बने, ठीक है। इसको एफ टू बोल देते हैं या फासला टू इज़ इक्वल टू, मैं चाहता हूँ मेरा डेटा सेट इस तरीके से बने। ये देखें, मतलब ये कि पहली हो यूज़र आईडी, लाइक ये वाली जो है यूज़र आईडी वन टू ज़ीरो वन टू, ये सारी, ठीक है। दूसरा जिप आ जाए हमारे पास कॉलम ये वाला, और तीसरा लोकेशन टाइप आ जाए, वेयर हाउस है, रिटेल है, क्या है, फैक्ट्री और ये सारा कुछ, ठीक है। तो इस तरीके से ये हमारे पास तीन, अ, चीज़ें हमारे पास, अ, आ जाएं और कॉलम हमारा जो है वो लॉन्ग फॉर्मेट में चला जाए। वाइड किया था मैंने आपको दिखाया, फॉर एग्जांपल ट्रांसपोज से पहले जो था, अगर इसको मैं कमेंट आउट करूं तो ये हमारे पास था जी zip factory warehouse retail. अब हमने क्या किया, जिप और लोकेशन टाइप कर दिया, ठीक है, और यहाँ पे यूज़र आईडी दे दी है स्टार्ट में। यूज़र आईडी जो है वो इंडेक्स ही कहलाती है, तो इसको हम चेंज कर सकते हैं। अब अगर हमने इसको लॉन्ग फॉर्मेट में करना है तो क्या करेंगे हम, फासला डॉट मेल्ट, मेल्ट करना है मतलब लंबी को छोटी में कर देना है, ठीक है। तो अभी इसके आगे हमारे पास आईडी अंडरस्कोर वेयर्स, ये मुझे को पायलट सारा कुछ बता रहे हैं, but I will write down by my own. इसको हम कर देंगे जिप के अंदर, ठीक है जी, कोमा, यहाँ पे var underscore name, variance name इसको बोलते हैं, इसको हम कर देंगे लोकेशन टाइप, और तीसरा है जी हमारा कॉमा वैल्यू नेम, इसको हम कर देंगे डिस्टेंस। मतलब ये कि वेयर हाउस से या किसी भी लोकेशन से जिप, जिप की बेस पे लोकेशन टाइप का डिस्टेंस कितना है, ठीक है। अब देखें सेम डेटा ये वाला, इसको मैं अगर फासला यहाँ पे करूँ तो ये देखें ये हमारे पास फासले का डेटा था, ठीक है। हमने क्या किया इसको बेसिकली हमने इस तरीके से मेल्ट कर दिया है। अब देखें क्या हुआ क्या है, location type factory warehouse retail, ये तीनों एक ही कॉलम में आ गए हैं, लेकिन ये इस तरीके से ग्रुप हो गया उनका एक ही कॉलम के अंदर, जिसको हमने नाम दे दिया लोकेशन टाइप का। डिस्टेंस जो है ये वाले, ये सारे फिर ज़ाहिर बात है उसके इक्वली यहाँ पे एक साइड पे आ जाएंगे, मतलब ये न्यूमेरिक वेरिएबल सारा एक साइड पे आ गया और जो दूसरा कैटेगोरिकल था वो एक साइड पे आ गया, जिप जो है एक साइड पे आ गया। तो इस तरीके से आप बड़े-बड़े डेटा सेट्स को मेल्ट करते हैं। मेल्ट करने का फ़ायदा ये होता है कि जब आप प्लॉट्स बनाते हैं ना, तो आपने सिर्फ ये लिखना है hue is equal to location type, तो इसका प्लॉट अच्छा बन जाएगा, ठीक है। कैसे, अभी आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ।
फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं करता हूँ जी आप S N S dot bar plot, ठीक है, bar plot x is equal to Y is equal to and then that's it. तो आप देखिएगा यहाँ पे एक बार प्लॉट बनेगा जो basically zip factory, what the heck is this, let me see, object is not callable, क्या हो रहा है यहाँ पे, कौन सा ऑब्जेक्ट नॉट कॉलेबल आ गया, एक्स पे जिप आ गया, वाई पे आई सी। ये आप देखिएगा यहाँ से इसके अंदर कोई कैटेगरी नहीं है, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाता हूँ। अ, फासले के अंदर S N S dot bar plot, फिर इसके अंदर x is equal Y is equal to फासला लॉन्ग, लॉन्ग फॉर्मेट का फासला अंडरस्कोर लॉन्ग, ठीक है। नेम फासला लॉन्ग इज नॉट डिफाइंड, फासला लॉन्ग इसके अंदर कर दिया, ये ले। अब इसके अंदर क्या मसला आ रहा है, let me see, x is equal to यहाँ पे फासला लॉन्ग हेड, ये आ रहा है जनाब x is equal to location type हम कर लेते हैं, यस लोकेशन अंडरस्कोर टाइप, और यहाँ पे वाई इज इक्वल टू हम कर लेते हैं डिस्टेंस, ठीक है। ये फिर भी नहीं बन रहा, D F data type numeric type है, लेट मी सी ये क्या मसला कर रहा है। यहाँ पे हम करते हैं फासला लॉन्ग डॉट डी टाइप्स, तो ये असल में इंटीजर है डिस्टेंस, ये ऑब्जेक्ट है लोकेशन टाइप, ठीक हो गया, और जिप भी ऑब्जेक्ट है। Location type distance data is equal to फासला long, output exist this side limit, open the full in text editor, ठीक हो गया। Data type numeric data type है, और यहाँ पे साइज लिमिट जो है वो इंक्रीज करनी है। None type object is not callable, कौन सा object, none type object is not callable. Data type numeric data type, P L T dot see यहाँ पे import seaborn as S N S S N S dot bar plot. नहीं नहीं बन रहा, कोई मसला आ रहा है। Let me restart the kernel साहब। इसके ऊपर वाले सारे कर दें रन, थोड़ा टाइम लगेगा। ये सारी चीज़ें मैं रन कर रहा हूँ यहाँ पे। यस, तो कर्नल में मसला था। आप देखें कि ये हमारे पास इस तरीके से बार प्लॉट बन गया है। अब इसमें हुआ क्या है, हमने लोकेशन टाइप जो है इसको ह्यू पे रख लिया है। हम यहाँ पे अगर सिंपली फासला के ऊपर S N S dot bar plot बनाते तो कैसा बनता। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको फासला के इक्वल रखता, लोकेशन टाइप की जगह पे नहीं, ये अगर यहाँ से इसे उठा के, नहीं, ये तो सही है, ये भी सही है, यहाँ पे तो अगर हम इसको बनाते फासला लोकेशन टाइप यहाँ पे ह्यू में आ गई, नहीं ये तो फासला लॉन्ग ही है ना, इसको मैं रिमूव करता हूँ। यहाँ पे फासला के बाद हम बना रहे थे प्लॉट, यहाँ पे S N S dot bar plot X is equal to zip, Y is equal to distance. इसकी बजाय हम यहाँ पे लिखेंगे फैक्ट्री, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास लॉन्ग फॉर्मेट नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे हम लिखते हैं फासला। तो हुआ क्या है अब यहाँ पे ये देखें, ये हमारे पास बार प्लॉट बन गया। लेकिन अगर अब हमने फैक्ट्री, वेयर हाउस और रिटेल को वाई पे लिखना है तो हम क्या करेंगे बेसिकली, आप देखें ज़रा गौर से। तो हम यहाँ पे ये वाला काम करके comma let's see warehouse comma retail, ये लें, तो let's see इसका क्या बनता है। तो बेसिकली इसकी एरर आ जाएगी। अगर हम इसको टू डायमेंशन भी करते हैं एरे में तो भी हमारे पास नहीं बनेगा, क्योंकि वाई हमारे पास इस तरीके से नहीं आ सकता, ठीक है। अगर हम यहाँ पे कंट्रोल एक्स करें और यहाँ पे सिर्फ फैक्ट्री ही करें तो मेरे ख्याल से ये इस तरीके से आएगा। ग्रुप बार प्लॉट बनाना है तो आपको लॉन्ग फॉर्मेट में कन्वर्ट करके सेम उसको एक ह्यू के अंदर कन्वर्ट कर देना है, तो then you can see कि इस तरीके से बार प्लॉट जो है वो ऐसा बन जाता है। तो ये एरर जो रिजॉल्व करने का तरीका है ये मैंने आपको इस वजह से दिखाया। यहाँ पे मैं इस वीडियो को कट भी कर सकता लेकिन मैं नहीं कर रहा, ताकि आपको एरर रिजॉल्व करना तरीके का पता चल जाए। और मेल्ट का फंक्शन बहुत ही मुश्किल भी है, कभी-कभी समझ नहीं आता, लेकिन अगर आपको समझ आ जाता है then it's better कि आप किस तरीके से इसको समझ सकते हैं, ठीक है। मेल्ट का फंक्शन बहुत ज़्यादा जगहों पे यूज़ होता है, तो आपको ये आना भी चाहिए। इसी के साथ ही हमारी टिप्स एंड ट्रिक्स जो हैं यहाँ पे इस वीडियो का इख्तिताम होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम वापस आके दोबारा से इसे देखने वाले हैं। अल्लाह निगहबान।